Hello friends, welcome to my YouTube channel. So आज हमारा टॉपिक है 18 Electron रूल। इसमें हम देखेंगे कि 18 इलेक्ट्रॉन रूल हमारा क्या होता है। यह एक बहुत सिंपल टॉपिक है इनऑर्गेनिक केमिस्ट्री का। चलिए देखते हैं डिफिनीशन द्वारा 18 Electron रूल क्या होता है। 18 electron rule is a used primarily for predicting and rotalizing formula for stable metal complex, specially organometallic compound. यह बहुत सिंपल रूल है। इसे प्राइमरली मतलब प्रारंभिक रूप से प्रेडिक्ट करेगा एक फार्मूले को। इसमें इस फार्मूले से हम देखेंगे कि हमारा मेटल कॉम्प्लेक्स स्टेबल है या अनस्टेबल है। चलिए हम फार्मूला बताते हैं कि हमारा फार्मूला क्या है। Number of outer shell electron on central atom. हमारा सेंट्रल एटम जो है इसके सेंट्रल एटम के आउटर सेल में कितने इलेक्ट्रॉन है, plus electron donate by ligand, और हमारा लिगेंड कितने इलेक्ट्रॉन डोनेट कर रहा है। जब दोनों को हम ऐड करेंगे तो यह 18 के इक्वल होना चाहिए। जब हमारा 18 के इक्वल आएगा मान तो यह हमारा कॉम्प्लेक्स स्टेबल होगा। अगर 18 ना आकर के 16 या 12 या 15 आएगा तो यह हमारा मेटल कॉम्प्लेक्स अनस्टेबल माना जाएगा। चलिए हम एग्जाम्पल से देखते हैं कि यह कौन कौन सा हमारा स्टेबल है या अनस्टेबल है। देखिए हमारा एग्जाम्पल है F E C O five. F E हमारा मेटल एटम है और सी ओ हमारा लिगेंड है। सी ओ की संख्या हमारा फाइव है। एफ ई का जब हम कॉन्फ़िगरेशन करेंगे तो इस कॉन्फ़िगरेशन करने पे इसके लास्ट में आता है four S two three D six. जब हम सिक्स और टू को ऐड करेंगे तो हमारा एट आएगा। तो हम, हमें पता चलता है कि इसके आउटर सेल में हमारा एट इलेक्ट्रॉन आया है। और कोबाल्ट हमारा लिगेंड है। कोबाल्ट हमारा जो लिगेंड है यह हमेशा सभी में जब किसी भी मेटल एटम से ऐड होगा कोबाल्ट, वह हमेशा दो इलेक्ट्रॉन डोनेट करता है। जब हम दोनों को फार्मूले में रखेंगे तो हमारा फार्मूला दिया गया है number of outer shell electron on central atom. हमारे सेंट्रल एटम के आउटर सेल में एट इलेक्ट्रॉन है, एट प्लस और इलेक्ट्रॉन डोनेट बाय लिगेंड। हमारा लिगेंड कोबाल्ट दो इलेक्ट्रॉन डोनेट कर रहा है, टू करेंगे और कोबाल्ट की संख्या हमारा फाइव है, फाइव इंटू टू करेंगे तो हमारा टेन होगा। जब इसे हम एट में ऐड करेंगे तो हमारा एटीन आएगा। यह हमारा मेटल कॉम्प्लेक्स स्टेबल माना जाएगा। चलिए यहाँ पे हम दूसरा एग्जाम्पल देखते हैं। हमारा एग्जाम्पल है C H three M N C O five. यहाँ जो हमारा सी एच थ्री है यह मैग्नीज को एक इलेक्ट्रॉन डोनेट कर रहा है और हमारा कोबाल्ट की संख्या जो है यह फाइव है और कोबाल्ट में हमेशा दो इलेक्ट्रॉन ही डोनेट करता है। तो यहाँ पे हम जब मैग्नीज का इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन करेंगे तो कॉन्फ़िगरेशन करने पर इसके लास्ट में आता है four S two three D five. तो जब हम फाइव और टू को ऐड करेंगे तो हमारा सेवन आएगा। सेवन हमारा आउटर मोस्ट सेल है। जो हम यहाँ पे लिखेंगे जो हमारा सी एच थ्री मैग्नीज को एक इलेक्ट्रॉन डोनेट किया है तो वन लिखेंगे, वन प्लस सेवन इसके आउटर सेल वाला इलेक्ट्रॉन प्लस टू इसको कोबाल्ट जो लिगेंड है यह दो इलेक्ट्रॉन डोनेट किया है प्लस टू करेंगे इंटू फाइव या कोबाल्ट की संख्या हमारे यहाँ पर फाइव है तो जब हम टू टू इंटू फाइव करेंगे तो हमारा टेन होगा और सेवन में वन ऐड करेंगे तो हमारा एट हुआ, एट प्लस टेन जब हम इसे ऐड किए हैं तो हमारा एटीन आया, यह हमारा कॉम्प्लेक्स स्टेबल है। तो इसी प्रकार हम यहाँ पे देखेंगे जो अभी तक हम कह रहे हैं कि यह हमारा एक Electron डोनेट कर रहा है, दो Electron डोनेट कर रहा है, यह किस प्रकार कर रहा है, चलिए आप लोग को हम बताते हैं। जो चलिए पहले हम देखते हैं C H three M N का। C H three M N किस प्रकार हमारा एक Electron डोनेट किया गया है। जब सी एच थ्री और एम एन में एक बांड बना है, एक बांड दो इलेक्ट्रॉनों से मिलकर बना होता है, तो हमारा एक Electron मैग्नीज की तरफ जाएगा और एक Electron हमारा सी एच थ्री के, सी एच थ्री हमारा यह लीगेंड है और एम एन हमारा मेटल है। तो इसी प्रकार यह एक Electron डोनेट कर रहा है। इसी प्रकार हम देखेंगे सी ओ और एम एन का, सी एम एन और सी ओ के बीच हमारा डबल बॉन्ड बनता है। तो हमारा फर्स्ट पहले बॉन्ड में देखेंगे, यह पहला इसमें दो एक बॉन्ड दो Electron से मिलकर बना होता है। जब हम एक बॉन्ड का देखेंगे तो हमारा एक Electron कोबाल्ट की तरफ अट्रैक्ट होगा और एक Electron मैग्नीज की तरफ। और जब हम अगला बॉन्ड देखेंगे तो यह भी एक Electron एक Electron कोबाल्ट की तरफ अट्रैक्ट होगा और दूसरा Electron हमारा मैग्नीज की तरफ अट्रैक्ट है। इसीलिए इस प्रकार हम जान सकते हैं कि हमारा कोबाल्ट जो है यह दो Electron डोनेट करता है। इसी प्रकार हम तीसरा देखेंगे। तीसरा हमारा एग्जाम्पल है F E C O four, यह माइनस टू इसका आयन है। एफ ई का जब हमारा यह मेटल है, जब हम इसका इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन करेंगे तो कॉन्फ़िगरेशन करने के बाद इसके लास्ट में आता है four S two three D six. जब हम सिक्स और टू को ऐड करेंगे तो हमारा एट मिलेगा। एट हमारा आउटर मोस्ट सेल Electron है। तो जब हम कोबाल्ट का देखेंगे तो यह दो Electron डोनेट किया है। तो जब इसे हम फार्मूले में रखेंगे तो हमारा eight plus two into four, cobalt की संख्या फोर दिया गया है। एट प्लस एट प्लस जब हम फोर इंटू टू करेंगे तो हमारा एट मिलेगा। तब जब दोनों को हम ऐड करेंगे तो यह सिक्सटीन हो जाएगा। सिक्सटीन प्लस टू, यहाँ पे माइनस टू दिया गया है तो माइनस टू होने का मतलब जितना यह माइनस में दिया गया है, जब माइनस में होगा तो यह उतना ही ऐड होगा। यहाँ पे माइनस टू है तो प्लस टू ऐड करेंगे तो हमारा एटीन हुआ। यह मेटल कॉम्प्लेक्स स्टेबल माना जाएगा। इसी प्रकार हम देखेंगे कुछ नोट में, अगर आयन हो तो जो संख्या निगेटिव में होगा वह उतना ही मान उतना ही जुड़ेगा। जैसे यहाँ पे हमारा निगेटिव निगेटिव मान दिया गया था माइनस टू, तो उतना हम जोड़े हैं, प्लस टू जोड़ दिए हैं। अगर जो जो संख्या हमारा प्लस में होगा वह उतना ही घटेगा। अगर यही मान हमारा प्लस में होता, जैसे प्लस फोर प्लस फाइव, तो हमारा उतना हम प्लस फोर करेंगे, माइनस फोर कर देंगे, माइनस टू कर देंगे, जिस प्रकार यह संख्या दिया रहेगा आयन। That's all.